ऐसी कुछ चीज़ जो आपने और ऐसा कोई कोट जो आपने रिसेंटली पढ़ा हो या खुद डेवलप किया हो जो आपके लिए आपको लगता है कि ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप लोगों से शेयर करना चाहेंगे, शायद आपने सोशल मीडिया में शेयर भी कर दिया हो, लेकिन प्लीज़ मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि यहाँ पे शेयर करें वो।
अभी ऐसा जो मेरे को ध्यान में आता है भाई, एक मैंने एक, अ, चार लाइन बताता हूँ, उनका गाना लिखा था वो, उस, ये मैं आठ महीना पहले बोला था Twitter पे, उसको फिर मैं गाने में कन्वर्ट किया कि एफ आई एफ आई के चक्कर में बेचने देना माल तुम्हारा, ये जब लेने को आएंगे शेयर होंगे नौ दो ग्यारह, फोकट में ये माल फूंकते इनके बाप का क्या है जाता, जो भी इनको फॉलो करता वो ये दो लाइन दोहराता, वो मैं तो मर गया मम्मा, वो मैं तो मर गया मम्मा। तो भाई छह सौ बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट है, तीस चालीस पचास करोड़, तीस चालीस बिलियन डॉलर ये लोग खेलते रहते हैं, इनको भी जवाब देने का है, इनको भी ये करना वो करना लगे कि उन फंड मैनेजर को भी अपनी पगार निकालनी है, अपना बोनस लेना है। आप उन चीज को समझते नहीं हो, स्मॉल इन्वेस्टर की बात करता हूं। तो मैं तो कभी ये सब चीजों देखता नहीं हूँ कि एफ आई क्या कर रही है, एफ आई क्या कर रही है, ये डाउजोन क्या हो गया, ये नेस्डेक क्या हो गया। तो मेरा मतलब है कि आप जितना कम समझने का चेष्टा करोगे ना उतना आपको बेहतर होगा। ज्यादा मैक्रो लेवल पे आप जाओगे, जैसे बोलते हैं too much analysis leads to paralysis, तो आप उस चीज को पढ़ के आप उसको ठीक से एनालाइज नहीं कर सकते हो। मैं मेरी बात कर रहा हूं कि मेरे जो सब जो मध्यम औसत बुद्धि के लोग, जो औसत विद्या के लोग हैं, मैं इतना ज्यादा पढ़ के उनको पूरा एनालाइज नहीं कर सकता हूं। तो मैं खाली ग्रॉस बात पकड़ता हूं मार्केट के अंदर में, मैक्रो लेवल में पकड़ता हूं कि इंडिया का क्या होने वाला है। इंडिया को पहले अगर ये समझ लेते हैं कि हिंदुस्तान में अगर पांच साल दस साल प्रगति होने वाली है, तो फिर उसके अंदर में मैं सेक्टर ढूंढता हूं कि इसमें क्या सेक्टर ढूंढने का है, और वो सेक्टर समझ में आया कि हाँ ये सेक्टर राइज करने वाला, उसमें मैं कंपनी ढूंढता हूं, और कंपनी ढूंढकर जितना पैसा मेरी उस समय औकात होती है उतना उसमें पैसा मैं उसमें लगा देता हूं। एक बार गाड़ी में बैठ गया उसके बाद मेरे को परवाह नहीं है कि कौन एफ आई कौन से स्टेशन पे उतरा, कौन डी I I कौन से स्टेशन पे चढ़ गया और किधर होगा क्या हो गया। मैं पहले आके मेरी विंडो सीट पे बैठकर हवा खाता हूँ। तो मेरे, मेरे लिए ये काम किया है, मेरे ख्याल से और भी सब भाइयों के लिए मालूम नहीं, अपना अपना फिर वो माइंड, अ, सेट है।
जी।
तो कहने का मतलब ये सब ज्यादा इधर उधर ध्यान नहीं देना चाहिए। मैक्रो लेवल का एक ट्रेंड पकड़ के उस ट्रेंड, जब तक वो ट्रेंड चलती है ना भाई, तब तक बैठना चाहिए। मेरा एक कोट भी है कि market is bull market is like sunshine, it is always there somewhere. कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बुल शाइन चलते रहता है मार्केट में। तो ज्यादा उसको एनालाइज नहीं करके एक लॉन्ग टर्म ट्रेंड पकड़ के बैठे रहना चाहिए।